ओके तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो ये पहला जो ट्रेड हमने बनाया था यहाँ पर बाईस हज़ार का जो कंफर्मेशन था नौ बज के चालीस मिनट पे, तो ये पहले मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देन उसके बाद हमने जो ग्यारह बजे वाला ट्रेड था, ये डिमांड जोन वाला, ये भी मैं एक्सप्लेन करूँगा। एंड प्लस हमने ये जो ब्रेकआउट ट्रेड किया था वो भी मैं एक्सप्लेन, तीनों ट्रेड जो सक्सेसफुल हुए हैं, तीनों तीन ही ट्रेड किए, तीनों सक्सेसफुल रहे। तो मैं तीनों का आपको एग्जांपल आपको बताने वाला हूँ और विथ ऑप्शन चेन डेटा। तो वीडियो का अंत तक देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़ के बारे में पता है। तो जो लोग भी ऑप्शन चेन डेटा देख के ट्रेड करते हैं तो उनको वीडियो को अंत तक देखना चाहिए, जिससे आपको कुछ लर्निंग मिले। हमने सीरीज स्टार्ट किया ऑप्शन चेन का, डेली जो भी ट्रेड होगा उसका एनालिसिस का आपको वीडियो मिलेगा, part wise part wise daily का मैं आपको वीडियो अपडेट करने वाला हूँ। प्लस एंड कल के लिए एनालिसिस के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, ये हमने फैसला लिया है, तो आप लोग को काफ़ी ज़्यादा डेटा सीखने में हेल्प होगा। तो अपडेट से बात करते हैं, यहाँ पर Telegram पे अपडेट किया नौ बज के चालीस मिनट पर हमने अपडेट किया। ये वही चार्ट है जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपको यहाँ पर बाईस हज़ार का रिवर्सल हुआ, राइट। प्लस हमने एक एंट्री बना चुका था, और क्योंकि मैं जानता हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पर वेट नहीं करता हूँ एंड मैं डायरेक्टली यहाँ पर premium GROUP में भी अपडेट किया था और आप लोग को भी मैंने अपडेट किया था, तो हम लोगों ने यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर बनाया और लगभग ये वन इस टू का अपडेट हो, मतलब वन इस टू तक मार्केट गया था, वही हम लोगों ने बुक किया, राइट। और आप लोग को भी हमने यहाँ पर बताया था कि कैसे अपडेट को कन्फर्मेशन आप निकाल सकते हैं, यानी हर एक चीज़ को देखो, मार्केट का डायरेक्शन मैं कन्फर्म कर देता हूँ, बाकी डिपेंड करता है आपके माइंडसेट के ऊपर, आपके Risk management के ऊपर, ठीक है। तो इतना तो आप लोग कर ही सकते हो। अब जो की पॉइंट है वो आप ध्यान रखना, यहाँ पर ध्यान रखना बाईस हज़ार लेवल का, ठीक है, यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ पर आते हैं बाईस हज़ार लेवल पे। तो बाईस हज़ार जो लेवल है दोस्तों, बाईस हज़ार का जो लेवल है, सबसे हाईएस्ट आप देखोगे वॉल्यूम, ठीक है, सबसे highest change open interest and सबसे हाईएस्ट open interest. तो आपको क्या समझ में आ रहा है, या तो आप इसे ये बोल सकते हो कि ये क्या हुआ, ये आपका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल हुआ, राइट, ठीक है, ये आपका क्या हुआ, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल हुआ। या तो आप बोल सकते हो इसको होल्डिंग भी बोल सकते हो, क्योंकि होल्डिंग मतलब कि सपोर्ट लेवल मतलब, ठीक है, तो होल्डिंग भी इसे आप बोल सकते हो। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि होल्डिंग दूसरी होती है, ठीक है, क्योंकि दूसरी मतलब ये कि होल्डिंग में काफ़ी डिफरेंस होते हैं, होल्डिंग दूसरे तरीका से वर्क करती है और सपोर्ट लेवल दूसरे तरीका से, क्योंकि रीज़न मैं आपको समझाता हूँ। तो इसको हम ये बोलेंगे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल, ना कि इसको होल्डिंग बोलेंगे। मैं आपको समझाता हूँ रीज़न क्या है होल्डिंग में। होल्डिंग जो होती है वो एटीएम पे कंफर्मेशन है, एटीएम से काफ़ी दूर होती है, 200-300 पॉइंट दूर होती है, लेकिन ये एटीएम के पास आती है as a strong support level इसे बोला जाता है, ठीक है। तो आपका होल्डिंग सपोर्ट लेवल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि आपको कब क्या सिचुएशन बन रही है और उसको क्या कहना चाहिए, राइट। तो अब बात करते हैं डेटा। अब देखो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होने की वजह से मार्केट क्या हुआ, रुक गए, राइट। अब मूवमेंट जो किया है वो आप समझो, मूवमेंट का आप यहाँ पर देखो जो चेंज open interest है, दोनों में चेंज open interest क्या है, फ्लैट है, राइट। यहाँ पर जो है वो क्या है, चेंज open interest जो फ्लैट है। तो फ्लैट देखो जब बड़े प्लेयर, यानी जब कोई बड़ा प्लेयर या होल्ड किया है, प्लस इंट्राडे में सेवेंटी सेवन थाउजेंड जो आपका बाईस हज़ार पे है, आप सेवेंटी सेवन थाउजेंड, यहाँ पर लोग इंट्राडे में ट्रेड कर रहे हैं। तो आप ये समझो, जब भी कोई open interest वाला जो पर्सन होता है, अगर वो अपनी पोजीशन को अगर होल्ड किया है और वो इंट्राडे में क्या, इंट्राडे में भी वो ट्रेड करेगा, यानी और भी पोजीशन बनाएगा। तो इसीलिए बोलता हूँ कि न्यू ऑर्डर जो होते हैं वो मार्केट में ओपन जैसे ही होते हैं, मार्केट क्या होती है, रॉकेट की तरह मूवमेंट करती है। कभी कभी आप नोटिस किया ये जो कैंडल होती है बहुत बड़ी बड़ी कैंडल बन जाती है, तो इसका मतलब ये कि सपोर्ट पे कोई ना कोई बड़ा प्लेयर बैठा है, इसी वजह से एटीएम पे मार्केट की एक्टिविटी जो होती है वो बहुत तेज़ी से होती है, राइट। तो इन बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए जब भी आपका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। सिंपल सा ये कंफर्मेशन था आपका चेंज open interest प्लस आपका support level. By data master class अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, कोई अगर सीखना चाहता है तो सीख सकते हैं। एंड कल से ये बैच स्टार्ट होगी, ठीक है, ये जो कल बैच स्टार्ट होगी यानी सैटरडे को, हर एक चीज़ के बारे में बताऊंगा। मॉर्निंग में कैसे सेटअप, जो आज हमने यहाँ पर मॉर्निंग में बाय किया था नौ बज के चालीस मिनट पे निफ्टी का, ये वही सेटअप था, buy entry setup with Y data, ठीक है। And sell side and buy side दोनों का सेटअप है, एंड कंटिन्यूएशन ट्रेड का सेटअप है, रिवर्सल का है, बिग प्लेयर होल्डिंग पोजीशन का है, एडिंग पोजीशन जब होता है, बिग प्लेयर डेटा शिफ्टिंग जब होता है, एंड सपोर्ट रेशन जैसे जो आज मैं आपको बता रहा था, ठीक है। प्लस पुल बैक एंट्री भी होता है, ठीक है, जब कंटिन्यूएशन। एंड बारह टाइप का मैं आपको एंट्री सेटअप आपको बताता हूँ, हाई एक्यूरेसी बारह टाइप का एंट्री सेटअप। दूसरी बात इसमें यह ध्यान रखना थी, आपका रजिस्टेंस लेवल पे होल्डिंग कोई नहीं थी, तो जो रजिस्टेंस लेवल शिफ्टिंग है, ये फर्स्ट शिफ्टिंग है, second and third shifting. Third shifting जो होता है वो होता है आपका वीक पॉइंट, ठीक है। और वीक पॉइंट पे आपका जो है मार्केट रुकती नहीं, मार्केट ब्रेक होती है। तो ये क्लियर आपको ध्यान रखना है कि जो आपका थर्ड पॉइंट होता है दोस्तों, वो आपका थर्ड पॉइंट जो होता है वो आपका क्या होता है, वो आपका वीक पॉइंट होता है। तो ये थर्ड वाले यानी आपका देखें second shifting and third shifting, और थर्ड शिफ्टिंग ये बिल्कुल नहीं काम करती है, ऐसे में मार्केट क्या होती है, ब्रेक हो जाती है। तो ये रहा पहले ट्रेड का कंफर्मेशन जो कि हमने सपोर्ट पे रिवर्सल पे ट्रेड किया था। एंड दूसरा मैं आपको बताता हूँ यहाँ से ये हटा के डिमांड जोन कंफर्मेशन, जो आप बोलते हो रैली बेस रैली, ये आप देखोगे ये रैली है, ये अपना बेस एरिया रैली है, राइट। ऐसे नहीं होता कि हवा में ड्रॉ कर दो रैली बेस रैली, ठीक है। डेटा पता होना चाहिए कि कौन यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, कौन ट्रेड नहीं कर रहा है। ऐसे ड्रॉ करने के लिए तो अभी मैं आपको बोल दूँ तो आप लोग तो बहुत हज़ारों चार्ट भेज दोगे मुझे, है ना। कोई भी ड्रॉ कर लेगा हज़ारों, यहाँ पर सिर्फ अगर ड्रॉ करने के लिए रैली बेस रैली बोल दूँ या रैली बेस ड्रॉ बोल दूँ, ठीक है। तो इस इन बातों को आपको क्लियर समझ में आना चाहिए कि आपको डिमांड जोन कैसे काम करता है। अब देखो डिमांड जोन पे क्या था, यहाँ पर होल्डिंग थी, ठीक। अब ये जो होल्डिंग जो अभी मैंने आपको बताया कि जो सपोर्ट लेवल है, ठीक है, ये सपोर्ट लेवल क्या हुआ, किसी और स्ट्राइक प्राइस पे शिफ्ट नहीं हुआ, तो ये सपोर्ट लेवल फिर भी यहाँ पर वर्क करेगा, एग्जैक्टली वर्क करेगा। लेकिन पॉइंट यहाँ पर ये भी था कि हमने जैसे बोला था कि open interest जैसे जैसे इंक्रीज करेगा वैसे वैसे मार्केट क्या होगी, मूवमेंट होने स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखोगे सबसे पहले हमने आपको यहाँ पर ये अपडेट किया कि आपको क्यों ट्रेड करना चाहिए और क्यों नहीं। बाईस हज़ार के नीचे अगर मतलब बाईस हज़ार के नीचे क्लोज हुआ तो इग्नोर, इसलिए इग्नोर क्योंकि वो सपोर्ट लेवल ब्रेक हो जाता और ये एग्जैक्टली डिमांड जोन के अंदर आया, मार्केट क्या हुआ वहीं से बाउंस हुआ। और हम तो जानते ही आप लोग कि हम लोग यहाँ पर मैं वेट नहीं करता, मैं डायरेक्ट एंट्री करता हूँ। इसके लिए मैं सोच कोई, क्योंकि हमारा जो एंट्री एंट्री करने का तरीका है वो बिल्कुल डिफरेंट है, ओके। कोई कैंडल स्टिक पैटर्न नहीं, कोई इंडिकेटर नहीं, डायरेक्टली एंट्री करी जाती है। सिंपल कंफर्मेशन आपका यहाँ पर डेल्टा कंफर्मेशन, राइट। तो इस तरीके से हम लोग डायरेक्ट एंट्री करते हैं। एंड देखो अब ये चीज़ हमने जो अपडेट किया था वही पॉइंट हमने यहाँ पर अपडेट किया था कि open interest क्या इंक्रीज होता रहेगा तो मार्केट ऊपर जाती रहेगी। क्यों? जो इक्कीस आपका बाईस हज़ार जो सौ लेवल है वहाँ पर देखोगे हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर मार्केट होल्ड है, ठीक। तो मार्केट अगर सौ तक जाता है तो मार्केट क्या हो जाएगी, रिवर्सल पे हो जाती है। यहाँ पर चांसेस ये है क्योंकि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग आपका हैवी वॉल्यूम के साथ सेलर्स होल्ड है और वो एग्जिट नहीं कर रहा है, तो ऐसे में मार्केट जैसे पहुँचेगी वो क्या करेगी, ड्रॉप हो जाएगी। और आप देखोगे यहाँ पर सेम वही चीज़ हुआ है, बाईस हज़ार सौ तक मार्केट गया, उसके बाद मार्केट क्या हुआ, ड्रॉप हो गया। तो इसी वजह से बोला था कि जैसे जैसे आपका वाई डेटा इंक्रीज होगा वैसे वैसे मार्केट क्या होगी, ऊपर जाती रहेगी। और ये चीज़ें हमने यहाँ पर अपडेट भी किया है तो वो भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। प्लस मैं आपको डेटा भी आपको दिखाऊंगा कि क्यों यहाँ पर हमने यहाँ पर अब बताया था, यहाँ पर सब चीज़ें हमने यहाँ पर अपडेट भी किया, ठीक है। तो मैं इसका डेटा आपको कंफर्मेशन बताता हूँ। ये रहा अपना डेटा। आप देखो पॉइंट ये समझो आप, बाईस हज़ार का होल्डिंग था, आप देखोगे पहले भी यहाँ पर होल्डिंग था जब मॉर्निंग हमने ट्रेड कर रहे थे नौ बज के चालीस मिनट पे, और ये है अपना ग्यारह बजे। और ग्यारह बजे भी अगर आप देखोगे तो सेम इसी पे होल्डिंग पे मार्केट क्या हुआ, शिफ्ट नहीं हुआ किसी और स्ट्राइक प्राइस पे। जब मार्केट में कोई बड़ा प्लेयर जब किसी और स्ट्राइक प्राइस पे नहीं शिफ्ट होता है, उसी स्ट्राइक प्राइस पे रहता है, तो वहाँ पर चांसेस ये होते हैं कि मार्केट दोबारा बाउंस हो जाएगी उसी एरिया से, ठीक है। उसी एरिया से क्या होती है, दोबारा बाउंस है। एंड ये तो रहा अपना होल्डिंग कंफर्मेशन, मतलब सपोर्ट लेवल कंफर्मेशन। एंड दूसरा जो हमने कंफर्मेशन आपको बता, हमेशा ध्यान रखना कि अपना एटीएम को आपको कंफर्म जरूर करना है। तो एटीएम स्ट्राइक प्राइस पर अगर आप देखो पैंतालीस हज़ार का जो कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर एक्टिव है, वहीं कॉल साइड में आप देखोगे सिर्फ उनतीस हज़ार पे। आप समझो यहाँ पर दोस्तों, जब मार्केट ब्रेक करके यानी आपका बाईस हज़ार बाईस हज़ार पचास को ब्रेक करके जब मार्केट डाउन आ रही है तो ऐसे में ऑर्डर जो है वो ओपन होने चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो ऑर्डर है वो ओपन नहीं हो रहे थे, नहीं तो ये उनतीस हज़ार से वो तीस हज़ार चालीस हज़ार तक पहुँच जाता है ईजिली, पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार पहुँच जाए। लेकिन मार्केट पूरा हिट कर दिया डिमांड जोन को, लेकिन क्या यहाँ पर ऑर्डर ओपन ही नहीं हुए। इसका मतलब ये हुआ कि सेलर इंटरेस्टेड नहीं है। तो इस केस में क्या हो, जो बायर्स यहाँ पर बैठे हैं वो अटैक करेंगे, प्लस एटीएम स्ट्राइक प्राइस से उल्टा बाय करेंगे ये लोग। जब यहाँ पर कोई नहीं इंटरेस्ट लेगा तो वो क्या करेंगे, एटीएम स्ट्राइक प्राइस पे उल्टा बाय करेंगे। इसी वजह से ये जो अपना ये पोजीशन दिखाई दे रहा है पैंतालीस हज़ार का, इसी वजह से ज़्यादा है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा है। जब मार्केट ड्रॉप हो रही है तो ऑर्डर यहाँ पर ओपन होने चाहिए, लेकिन जब ड्रॉप हो रही है तो यहाँ पर ओपन नहीं हो रहा, उल्टा आपका पुट साइड में ओपन हो रहा है। इसका मतलब बायर इंटरेस्टेड है और सेलर्स इंटरेस्टेड नहीं है, इसी वजह से मार्केट क्या हुआ, बाउंस हुआ दोस्तों, ठीक है। तो ये होता है दो कंफर्मेशन, जब भी डिमांड जोन पे आप ट्रेड करो, पहले एटीएम कंफर्म करो और उसके बाद आप सपोर्ट लेवल यानी होल्डिंग कंफर्मेशन करो, तब जाके एंट्री करो, ओके। तो सिंपल सा यहाँ पर भी एनालिसिस था और इसमें भी हमने यहाँ पर one is to one is to two तक गया था। एंड यहाँ पर हर एक चीज़ हमने अपडेट किया दोस्तों, राइट, हर एक चीज़ को हमने यहाँ पर डिटेल में अपडेट किया, हर एक ट्रेड को। एंड उसके बाद देखो यहाँ पर हमने एक तीसरा ट्रेड के लिए प्लान किया।
एंड uh, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा अपना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हर चीज़ को हमने यहाँ पर एक्सप्लेन भी किया था। बैंक निफ्टी सैंतालीस हज़ार पाँच सौ, फिन निफ्टी आपका इक्कीस हज़ार एक सौ एंड बाईस हज़ार आपका निफ्टी, जो कि हमने होल्डिंग था, तीनों स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के पास है, बस वेट करो थोड़ा और मार्केट रेडी हो रहा है, ठीक है। अब देखो पेशेंस बहुत ज़रूरी होता है, बहुत लोगों को नहीं होता, जो नए आते हैं, जो हमारे GROUP में या ज्वाइन कर रहे हैं या किसी GROUP से निकल के लोग दूसरे GROUP में जाते हैं, उनको कुछ समझ में नहीं आता एक दिन में, ठीक है। तो जब भी आप किसी चीज़ को सीखने की कोशिश करो, टाइम दो उसके पे, चार पाँच दिन देखो, सात मतलब एक हफ्ते देखो, एक हफ्ते में पाँच दिन ट्रेडिंग, पाँच दिन देखो उसमें क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, प्लस जाके हिस्ट्री चेक करो, हिस्ट्री में कैसे ट्रेड किया गया है, ठीक है। तब जाके आप अपनी नॉलेज के हिसाब से फिर जाके डिपेंड हो जाओ, मतलब वहाँ सीखने की कोशिश करो, ठीक है। मैं इसीलिए कहता हूँ कि हर जगह से आप सीखो, ऐसा नहीं है कि मेरे GROUP में बहुत अच्छी चीज़ें हैं, तो आपको और भी जहाँ से मिलती हैं वहाँ से भी कैप्चर करने की कोशिश करो oi data के बारे में, ठीक है। तो और आपकी नॉलेज को इंक्रीज। एंड then यहाँ पर हमने अपडेट किया, देखो हर एक चीज़ का समय होता है, तो हमने बिल्कुल राइट टाइम पे अपडेट किया कि मार्केट अब देखो जो हमने अपडेट किया था इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार सौ जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, ये हमने यहाँ पर बताया भी था कि ये क्या है, ये अपना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, हमने ऑलरेडी इसके बारे में बता रखा है आप लोगों को। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये आप देखो, ठीक है। फिर निफ्टी आप देख रख सकते हो, यहाँ पर हमने अपडेट भी किया लगभग बारह बजे आपका एक इक्कीस हज़ार आपका सौ, ठीक। और ये जो ट्रेड के लिए कंफर्मेशन मिला था, अगर उसको अगर आप देखोगे तो लगभग ये बारह बज के तिरालीस मिनट यानी चालीस मिनट बाद ये कंफर्मेशन मिला। एंड then उसके बाद हमने फिर से डायरेक्टली यहाँ पर एंट्री मारा और फिर वही सेम चीज़ हुआ, वन इस टू टू के ऊपर तक मार्केट गया, ठीक। इसका जो कंफर्मेशन था वो सेक्टर ब्रेक पे होता है, ठीक है। यहाँ पर ऐसा नहीं कोई मल्टीपल सपोर्ट लेवल ब्रेकआउट हो रहा था, क्योंकि ये होल्डिंग जो है सेक्टर को मार्केट ब्रेक कर रही थी, तो इसमें आपको कोई भी डेटा क्या होता है काम नहीं करता। ऐसे कंडीशन में कोई भी ट्रेड कर सकता है, मतलब उसको ज़रूरत नहीं होगी ऑप्शन चेन डेटा रीड करने के लिए। ऐसे कंडीशन जो बनती है वो सेक्टर ब्रेकआउट पे होता है मार्केट में। तो ये कंडीशन में अगर कोई ट्रेड करना चाहता है तो वो कर सकता है। बस की पॉइंट मैं आपको बता दे रहा हूँ आपको क्या देखना चाहिए। जो सेक्टर इससे रिलेटेड है, राइट, सेक्टर जो रिलेटेड सेक्टर है एंड आपका हाई वेटेज जो स्टॉक होते हैं, यानी स्टॉक जो हाई वेटेज होते हैं और प्लस सेक्टर, बस उनको आपको वॉच करना है। जिस टाइम पे वो ब्रेक हो रहे हैं उसी टाइम पे आप इंडेक्स में आ जाओ, अगर वो सपोर्ट लेवल है तो वो ब्रेक हो जाएगा वो।